Facial pigmentation का अगर हम सिंपल टर्म्स में उसको डिफाइन करें तो Facial pigmentation का मतलब बस इतना ही है कि त्वचा पे काले धब्बे होना, उसके कई कारण हो सकते हैं, है ना। तो हम जब पेशेंट हमारे पास आता है, जब हम उसे क्लिनिक में एग्जामिन करते हैं, तो हम पेशेंट से एक हिस्ट्री लेकर और उसके हिसाब से हम कारणों को खोजते हैं कि क्यों ये पिगमेंटेशन आपके फेस पे हुई है। लेकिन जो कॉमन कॉजेस हैं जो हम सोच सकते हैं वो है कि बहुत धूप का अगर एक्सपोजर है आपका, आप कोई ऐसी मेडिसिन लगा रहे हो, आप कोई ऐसी मेडिसिन कंज्यूम कर रहे हो, कोई आपको अंदरूनी कमी है जैसे आयरन डेफिशिएंसी, थायराइड डिसऑर्डर होना, आप कोई मेडिसिन ले रहे हो जैसे ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स, इन सब वजहों से Facial pigmentation हो सकता है। Facial pigmentation तो एक ब्रॉड हमने बस एक डेफिनेशन ले ली ना कि पेशेंट के चेहरे पे काले धब्बे हैं तो वो Facial pigmentation है। बट Facial pigmentation कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे सबसे कॉमन है Melasma होना या झाई होना। तो झाइयाँ जो होती हैं वो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि sun exposure से हो सकती हैं, बर्थ कंट्रोल पिल से हो सकती है, किसी को कोई थायराइड डिसऑर्डर है तो हो सकती है, पेशेंट अनीमिक है तो हो सकती है। बट कुछ और डिसऑर्डर्स भी हैं जैसे लाइकन प्लेनस पिगमेंटोसस, जिसमें कि ये एक प्रकार का ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जिसमें कि पूरे चेहरे पर काले धब्बे पड़ना शुरू हो जाते हैं और ऐसे ही धब्बे शरीर में ही पड़ना शुरू हो जाते हैं। फिर और भी बहुत से कारण हैं जहाँ पे भी आपको पिगमेंटेशन हो सकती है, जैसे कभी-कभी अगर आप कोई बहुत फ्रेग्रेंट परफ्यूम या ऑयल या पाउडर अपने फेस पे लगा रहे हैं, उसकी वजह से भी पिगमेंटेशन होता है, जैसे हम रील्स मेलानोसिस कहते हैं, जो कि फेस पे हो सकता है। या अगर आप किसी हेयर कलर के लिए एलर्जिक हैं तो वो एलर्जी भी आपके चेहरे पर पिगमेंटेशन कॉज कर सकती है। ये कुछ कॉमन कॉजेज हैं। एंड कभी-कभी हमें पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपर पिगमेंटेशन देखने को मिलता है, जो कि यूजुअली मुहासे के बाद या कभी आ, कोई चोट लगी हो उसके बाद अगर आपके चेहरे पर पिगमेंटेशन हो जाए तो हम पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपर पिगमेंटेशन। अगर हमें बिल्कुल ही पिगमेंटेशन को डायग्नोज करना हो तो वो तो डॉक्टर ही कर सकता है ना। But like there are certain things जो कि आपको uh, मतलब बेसिकली हमें कॉज रूल आउट करना होता है कि पिगमेंटेशन पेशेंट को हुई क्यों है, है ना। तो वो कॉज एक प्रॉपर हिस्ट्री के साथ होता है। Patient as such cannot understand कि what kind of pigmentation the patient is having in terms की जो पिगमेंटेशन है, बस आप इतना समझ सकते हो कि कलर क्या है, पिगमेंटेशन की डेप्थ कितनी है। झाइयाँ जो है वो इजी होती है समझने के लिए, क्योंकि झाइयाँ मोस्टली आपके सेंट्रल एरिया में होती हैं, आपके चीक्स को इन्वॉल्व करती हैं, चिन को करती हैं, फोरहेड को करती है, जो आपका टी जोन होता है अलॉन्ग विथ your cheeks. तो जो यहाँ पे पिगमेंटेशन जो भूरे रंग की होती है या हल्के रंग की पिगमेंटेशन होती है वो झाई होती है। बट लाइकन प्लेनस, जैसे मैं बोला लाइकन प्लेनस पिगमेंटोसस या रीन्स मेलानोसिस या एशी इसमें जो पिगमेंटेशन होती है वो स्लेटी कलर की पिगमेंटेशन होती है। तो आप सिंपली ये समझ लें कि जब तक भूरे रंग की पिगमेंटेशन है वो जल्दी ट्रीट हो जाएगी, और अगर गाढ़े रंग की पिगमेंटेशन है तो उसमें डॉक्टर के पास आके ट्रीटमेंट आवश्यक है। जो घरेलू उपचार हैं वो पिगमेंटेशन में हेल्प नहीं करते। अगर चेहरे पर पिगमेंटेशन है सबसे ज़रूरी चीज़ यही है कि आप डॉक्टर से जाके मिल लें और एक अच्छा सनस्क्रीन अपने आप से। बहुत बार जो हमारे चेहरे की झाइयाँ या जो पिगमेंटेशन होती है खुद की सेल्फ मेडिकेशन करके, दवाई करके खराब हो जाती है। sun exposure से हर प्रकार का पिगमेंटेशन इंक्रीज करता है। इसलिए मैंने आपसे बोला कि जो एक चीज़ आप कर सकते हो अपने हिसाब से वो ये है कि आप एक सनस्क्रीन ज़रूर स्टार्ट कर लें। sun exposure in general आपकी झाइयों को, आपके एक्ने के बाद हुए पिगमेंटेशन को, चोट के लगने के बाद हुए पिगमेंटेशन को या लाइकन प्लेनस पिगमेंटोसस को इंक्रीज करता है। तो जो पहली चीज़, अगर आपको अपने चेहरे पर झाइयाँ या गाढ़े कलर के धब्बे दिख रहे हैं, जो सबसे पहली चीज़ आपको स्टार्ट करनी है वो ये है कि आपको एक अच्छा सनस्क्रीन शुरू करना है जिसका मिनिमम सन प्रोटेक्शन फैक्टर यानी एस पी एफ थर्टी होना ही चाहिए। अगर आप घर के अंदर हैं तो थर्टी इज़ गुड इनफ, लेकिन अगर आप फ्रीक्वेंटली बाहर जाते हैं तो कम से कम एस पी एफ फिफ्टी ज़रूर होना चाहिए। और कोई भी सनस्क्रीन दो से तीन घंटे के लिए इफेक्टिव होता है, इसलिए सनस्क्रीन का हमें फ्रीक्वेंट एप्लीकेशन करना पड़ता है, यानी हर तीसरे घंटे पे सनस्क्रीन को रिपीट कर लेना। जब भी चेहरे पर पिगमेंटेशन होते हैं तो हम पेशेंट्स को ये ज़रूर बताते हैं, जो आप अगर पूछोगे कि प्रिवेंटिव हम क्या कर सकते हैं, एक अच्छा सनस्क्रीन यूज़ करें। उसके अलावा चेहरे पर कोई भी ऐसी चीज़ ना लगाएं जो कि आपकी स्किन को इरिटेट करती है। जैसे ही पेशेंट्स के चेहरे पर पिगमेंटेशन होता है वो आलू, टमाटर का रस, नींबू का जूस, ये सब लगाना शुरू कर देते हैं, जो कि नहीं लगाना चाहिए because it can irritate your skin. उसके अलावा ब्लीच एंड स्क्रब्स ये सब बंद कर देना चाहिए। एज अ डॉक्टर हम कभी किसी पेशेंट को ये तो प्रॉमिस नहीं करते कि आप ट्रीटमेंट कराने आओगे तो कम्प्लीटली हंड्रेड परसेंट रेमिशन में या निशान बिल्कुल साफ हो जाएंगे, लेकिन अगर आप प्रॉपरली मेडिसिन कर रहे हो और आप एक प्रॉपर Skin Care रूटीन घर पे फॉलो कर रहे हो तो you can still expect to reduce your pigmentation by sixty to eighty percent. अगर पिगमेंटेशन किसी चोट के बाद है या मुहासे के बाद है तो we can say कि वो ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट चली जाती है। लेकिन लाइकन प्लेनस की पिगमेंटेशन या मेलास्मा, ऐसा हो सकता है कि कुछ पेशेंट्स में हंड्रेड परसेंट चला जाए, बट कुछ पेशेंट्स में रेसिडुअल पिगमेंटेशन ट्रीटमेंट के बाद रह सकती है। तो थेरेपीज बहुत सी हैं, लेकिन जो पहली केयर शुरू होती है पिगमेंटेशन के लिए वो घर पे ही शुरू होती है। आपने एक अपना सनस्क्रीन अच्छे से यूज़ करना है, दिन में दो बार। आप vitamin C based products use कर सकते हैं क्योंकि विटामिन सी पिगमेंटेशन कम करता है। आपको बहुत सी कंपनी के विटामिन सी सिरम्स आने लगे हैं that you can use. और रात के टाइम में एक अच्छा मॉइस्चराइजर ज़रूर लगाना है। फेस को इरिटेट नहीं करना है, बहुत ज़्यादा स्क्रबिंग, ब्लीच ये सब नहीं करना है। एंड क्लिनिक में थेरेपीज जो होती हैं वो हमेशा uh, जो भी थेरेपीज मेंशन की जाती है, जो ट्रीटमेंट हम ऑफर करते हैं, वो हमेशा पिगमेंटेशन का डायग्नोसिस बनाने के बाद पिगमेंटेशन किस रीजन से हुआ है, क्या कॉज है, उसके हिसाब से।
Melasma is also a type of facial pigmentation, but like I said earlier, इसमें क्या होता है कि जो पिगमेंटेशन, जो झाइयाँ जो होती है वो मेनली आपके सेंट्रोफेशियल एरिया में होती है। Like you can say the T zone face है ना। Centrofacial area is your cheeks, your chin area, nose area, you can have it over your upper lips, you can have it over your eyebrows. So melasma जो होता है यूजुअली जो इसका जो कारक होता है, जो मोस्ट कॉमन फैक्टर्स है उसके, वो sun exposure है। It can be because of hormonal changes, जो hormonal changes प्रेगनेंसी में आते हैं या मेनोपॉज के टाइम में आते हैं। Then it can also be because of intake of birth control pills या कुछ और भी दवाइयाँ हैं जिनके उपयोग से मेलास्मा हो जाता है, जैसे एंटी एपिलेप्टिक्स होती हैं, बहुत बार उनसे हो जाता है। एक मेडिसिन आर्थराइटिस की होती है, पिगमेंटेशन उससे भी हो जाता है। एंड मेलास्मा में बहुत बार जो कॉज होता है वो न्यूट्रिशनल फैक्टर्स भी होते हैं, जैसे आयरन की डेफिशिएंसी, हाइपोथायरॉयडिज्म होना, ये भी कभी-कभी मेलास्मा कॉज करते हैं। बहुत बार मेलास्मा जो होता है आनुवांशिक भी होता है। अगर आप हिस्ट्री लोगे तो पता चलेगा कि घर में आ, मम्मी को या पेरेंट्स में से ना किसी ना किसी को या सिस्टर्स को भी मेलास्मा है। मेलास्मा बाकी Facial pigmentation से फर्स्टली जो फर्स्ट डिफरेंस आप करते हो कि how will you differentiate whether it is melasma और some other pigmentation, it is according to the site, है ना, कि मेलास्मा की एक स्पेसिफिक साइट है कि झाइयाँ हमेशा आपके गालों पर, फोरहेड पे, चिन एरिया यहीं पे होंगी। देन अगर हम लाइकन प्लेनस पिगमेंटेसिस पिगमेंटोसिस लेते हैं या रीन्स मेलानोसिस लेते हैं तो पिगमेंटेशन तो उसमें फुल फेस होता है। आपको पूरे फेस पे जो एरिया आपका सन एक्सपोज्ड है, full face and neck area, then you can get pigmentation. LPP में या रील्स में, एलपीपी में आपको पिगमेंटेशन जो है बॉडी एरिया से भी मिल सकता है। मेलास्मा की पिगमेंटेशन केवल फेस पे होती है। तो पहले जो डिफरेंशिएशन है वो लोकेशन के हिसाब से कि where is the pigmentation occurring. अगर पिगमेंटेशन आपके चीक्स पे, जैसे मैंने बोला चीक्स पे हो रहा है या फोरहेड पे हो रहा है जो कि डार्क ब्राउन इन कलर है, तो वो मेलास्मा होता है। अगर किसी को पिगमेंटेशन लाइकन प्लेनस का हो रहा है या रील्स मेलानोसिस का हो रहा है तो मोस्टली वो पिगमेंटेशन एक तो स्लेटी कलर का होता है और वो आपके पूरे फेस को इन्वॉल्व करता है, यानी जो एरिया आपका फोटो एक्सपोज या सन एक्सपोज है। अगर पोस्ट इन्फ्लेमेटरी हाइपर पिगमेंटेशन है जो किसी चोट लगने के बाद है या मुहासे के बाद है, तो वहीं पे होगा जहां पे आपको चोट लगी थी या मुहासे हुए। So we differentiate on the basis of colour and on the basis of site, and then we can confirm it by doing a skin biopsy. अगर रिक्वायर्ड होता है तो we do a skin biopsy. Hyperpigmentation is just a term, like hyperpigmentation का मतलब यही है कि जिस किसी पर्टिकुलर एरिया में जहाँ हाइपरपिग्मेंटेशन हुआ है वहाँ पे जो मेलानोसाइट्स या जो मेलानिन कंटेंट है वो इंक्रीज हो, है ना। तो Facial pigmentation और hyperpigmentation these are interchangeable terms, आप दोनों ही बोल सकते हो। अगर कोई पेशेंट बोलता है कि मुझे हाइपर पिगमेंटेशन है, तो hyperpigmentation is a broad term, it simply means कि आपको पिगमेंटेशन हो रखी है या आपके चेहरे पर चकत्ते पड़ रखे हैं, काले धब्बे पड़ रखे हैं, है ना। And melasma, lichen planus, Riehl's melanosis, PIH, these are types of facial melanosis or hyper.
Okay, so it's a broad term. Tanning का भी मतलब यही है कि आपको चेहरे पर पिगमेंटेशन या काले धब्बे हो गए हैं, लेकिन ये Tanning क्यों हुई है? ये धूप के एक्सपोजर से हुई है। तो कभी भी जब हमारा बहुत कंटिन्यूअस sun exposure होता है ना, तो हमारी स्किन टैन कर जाती है। वो टैन इसलिए करती है क्योंकि जो हमारे स्किन में जो पिगमेंट सेल्स हैं उनका जो रोल है हमारे स्किन में वो है कि वो धूप से हमें बचाते हैं। तो जब भी आप कंटिन्यूअस sun exposure आपका होगा तो ये जो पिगमेंट सेल्स हैं वो आपकी स्किन में इकट्ठे हो जाते हैं। सो द स्किन डार्कन्स, है ना। So tanning is basically skin darkening जो कि धूप के एक्सपोजर से हुई है। So reversal of tanning is very easy. Again, you have to use a good sunscreen, you just moisturize your body effectively and tanning अपने आप इन जनरल रिवर्स कर जाती है within 15 to 20 days अगर आप प्रॉपर सन प्रोटेक्शन कर रहे हो। And if it is not reversing, आपको ये लगता है कि मैंने सन प्रोटेक्शन प्रॉपरली किया, uh, मैंने मॉइस्चराइज बॉडी अच्छे से करी, उसके बाद भी Tanning नहीं जा रही है, then we can add certain depigmenting. But still as a doctor I would suggest कि कोई भी अगर स्किन प्रॉब्लम है और अगर आप कोई मेडिसिन अप्लाई कर रहे हो तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही apply. First thing is sun exposure. अगर हमें Facial pigmentation प्रिवेंट करना है तो सबसे पहले हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम sun exposure को अवॉइड करें। तो sun exposure अवॉइड करने के लिए we have to use a good sunscreen on daily basis, even if we are staying indoors. If we are going out then we need to use a broad spectrum sunscreen जिसका कि UVB UVA protection जो हो वो प्रॉपर हो, at least SPF 30 and above हो। आप जब भी बाहर रहते हो सनस्क्रीन को कम से कम दो बार ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि 3 टू 4 आवर ही एप्लीकेशन सनस्क्रीन का करना चाहिए। उसके अलावा प्रोटेक्टिव क्लोथिंग पहने जब भी आप धूप में जाते हैं, प्रॉपर अपनी बॉडी को खूब अच्छे से कवर करके, चेहरे को स्कार्फ से, गॉगल से कवर करके बाहर जाएं। तो सन प्रोटेक्शन तो आपने ऐसे करना है। Second comes your nutritional profile. तो हमेशा जब भी पिगमेंटेशन हो पेशेंट अपना कुछ ब्लड टेस्ट करा सकते हैं, जैसे कि vitamin B twelve, vitamin D, thyroid का टेस्ट और आयरन डेफिशिएंसी, फेरिटीन का टेस्ट। अगर ये टेस्ट आपके कम आ रहे हैं तो हमें सप्लीमेंटेशन ऐड करने की ज़रूरत है, आयरन सप्लीमेंटेशन, विटामिन डी या विटामिन बी ट्वेल्व सप्लीमेंटेशन, या अगर थायराइड का लेवल गड़बड़ है तो थायराइड की मेडिसिन जो कि आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा pigmentation can be prevented by taking good amount of antioxidants. जैसे विटामिन सी है या लाइकोपीन है, ये एक अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जिनके इंटेक से आपका पिगमेंटेशन रिड्यूस हो सकता है। इंस्टेड ऑफ टेकिंग मेडिसिन, आप अगर ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का एंड कलरफुल फ्रूट्स का इंटेक डेली बेसिस पे करें तो आपकी जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं उनका जो डेली रिक्वायरमेंट है वो पूरा हो जाता है। उसके अलावा अगर patient is on some birth control pill and patient notices कि ये दवाई हार्मोनल मेडिसिन खा के पिगमेंटेशन हो रही है तो इट इज़ ऑलवेज बेटर कि आप अपने गायनिकोलॉजिस्ट से डिस्कस कर उस मेडिकेशन को चेंज करें। So these are certain ways how you can prevent pigmentation. You can use your sunscreen daily. You can have good amount of oral antioxidants in your diet. Oral antioxidant का intake आप increase कर सकते हो by taking good amount of green leafy vegetables and fruits in your diet. Then you can get a nutritional profile done, which can be done on yearly basis. अगर कोई भी लेवल आपका कम आता है, उस लेवल का सप्लीमेंटेशन आप डॉक्टर के कंसल्टेशन करके कर सकते हैं। उसके अलावा कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, कुछ ऐसे मतलब ओवर द काउंटर प्रोडक्ट्स हैं जिनमें कि विटामिन सी बेस्ड प्रोडक्ट्स होते हैं जो कि आप इन जनरल आप अप्लाई कर सकते हो। अब तो बहुत सी कंपनीज हैं जिनके विटामिन सी और आर्बिटीन बेस्ड प्रोडक्ट्स आने लगे हैं जो कि आप इन जनरल फेस पे लगा सकते हो। दीज आर सेफ प्रोडक्ट्स, आप बिना डॉक्टर के कंसल्टेशन के भी यूज कर सकते हैं।